हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि ms word के अंदर आप कुछ इस प्रकार से ID card design कैसे कर सकते हैं। अगर आप ID card कुछ इस प्रकार से डिज़ाइन करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको ms word के अंदर ID card design करना कुछ इस प्रकार से सिखाऊंगा। तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूं, आप वीडियो पर बने हुए रहिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने कंप्यूटर में ms word को ओपन कर लेना है। चलिए मैं ओपन कर लेता हूं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने अपने कंप्यूटर में ms word को ओपन कर लिया है। उसके बाद सबसे पहले हम अपने पेज को एक बार सेट करेंगे, तो आप भी सेट कर लीजिएगा। पेज को सेट करने के लिए आपको लेआउट टैब पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको मार्जिन पर क्लिक करना है, इसमें आपको नैरो ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको साइज़ पर क्लिक करना है। साइज़ में दोस्तों आपको साइज़ ए फोर वाली ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो आपका पेज कुछ इस प्रकार से यहाँ पर सेट हो जाएगा। अब चलिए मैं ID card बनाना शुरू करता हूँ। ID card बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अपने पेज को थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे प्रकार से दिखे। तो चलिए मैं अपना पेज को थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ। बड़ा करने के बाद दोस्तों उसके बाद देखिए आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको एक रेक्टेंगल शेप्स को सिलेक्ट करना है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कुछ इस टाइप से आपको ऑप्शन मिलेगा शेप्स के अंदर। तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको पेज पर कुछ इस प्रकार से इसको ड्रॉ करना है, कुछ इस तरीका से, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। जब शेप्स को आप कुछ इस प्रकार से ड्रॉ कीजिएगा तो देखिए ऊपर में एक फॉर्मेट टैब का ऑप्शन खुलेगा, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। यह फॉर्मेट टैब का ऑप्शन तब दिखाई देगा जब आपका शेप्स यहाँ, यहाँ पर सिलेक्ट रहेगा। जैसे कि मान लीजिए आपने बाहर क्लिक कर दिया, बाहर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऊपर में फॉर्मेट टैब का ऑप्शन यहाँ से हट जाता है। तो यानी कि जब आप शेप्स को सिलेक्ट कीजिएगा तो ही आप ऊपर में फॉर्मेट टैब का ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। तो आपको फॉर्मेट टैब पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको साइज़ का। तो सबसे पहले हम ID card का साइज़ यहाँ पर सेट कर लेते हैं। ऊपर में देखिए आपको हाइट मिलेगा, नीचे में मिलेगा विड्थ। तो हाइट में दोस्तों आपको 2.5 लिखना है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और विड्थ में आपको 4 लिखना है। कुछ इस टाइप से लिखने के बाद दोस्तों आपको अपने बाहर क्लिक कर देना, अपने पेज पर एक बार क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपका शेप्स आपके ID card के साइज़ में यहाँ पर सेट हो चुका है। अब चलिए मैं ID card बनाना शुरू करता हूँ। कुछ इस प्रकार से मैं शेप्स को यहाँ पर सेट कर लेता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। उसके बाद दोबारा से मैं शेप्स पर क्लिक करता हूँ, फॉर्मेट टैब पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए शेप्स फिल में जाकर यहाँ पर आपको कलर को फिल करना है। अगर दोस्तों आप कोई कलर फिल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, या फिर आप नो फिल पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको शेप्स आउटलाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपने शेप्स का आउटलाइन का कलर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए मैं ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर, कर लेता हूँ। ब्लैक कलर को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब चलिए मैं ID card का आगे का काम मैं आपको बताता हूँ।
उसके बाद मैं दोबारा से इंसर्ट पर क्लिक करता हूँ, शेप्स पर क्लिक करता हूँ और दोबारा से मैं एक रेक्टेंगल शेप्स को मैंने सेलेक्ट किया है और कुछ इस प्रकार से इसमें मैं ड्रॉ किया हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। उसके बाद इसका जो शेप्स आउटलाइन रहेगा फॉर्मेट टैब के अंदर मिल जाता है ऑप्शन, इस, इस पर क्लिक कर कर इसको मैं नो कर देता हूँ। नो करने के बाद दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, अपने पेज में इसको क्या करेंगे, अच्छे प्रकार से फिट कर लेंगे, यानी कि एडजस्टमेंट इसको आपको कर लेना है, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। इतना काम करने के बाद दोस्तों इस पर मैं शेप्स पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद फॉर्मेट टैब पर क्लिक करता हूँ और शेप्स फिल पर जाकर दोस्तों इसमें आप अपने हिसाब से कलर को फिल कर लीजिएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। जो भी कलर आपको पसंद आता है उस कलर का आप यूज़ कीजिएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो चलिए मैं अपने हिसाब से कलर को सेलेक्ट करता हूँ। मैं दोस्तों इसमें दो कलर का यूज़ करूँगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पर ग्रेडियंट फिल पर क्लिक करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर मोर ग्रेडियंट फिल पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से शेप्स फॉर्मेट का ऑप्शन खुल जाएगा। तो इसमें आपको देखिए यहाँ पर मिल जाता है ऑप्शन ग्रेडियंट फिल का, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप से यहाँ पर आपको बॉक्स बना हुआ मिलेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं दो कलर का यूज़ करूँगा, तो ये दोनों जो बॉक्स है यहाँ पर इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। दोनों को मैं यहाँ से रिमूव कर दिया हूँ। उसके बाद आपको एक पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलेगा आपको कलर का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें आपको कलर को फिल करना है। चलिए मैं यहाँ पर रेड कलर को मैंने फिल किया है। उसके बाद दोबारा से इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर कुछ इस टाइप से जो यहाँ पर ज़्यादा रेड है फिल, इसको डार्क रेड को मैंने सेलेक्ट किया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बाहर आ जाना है, यानी कि इसको आपको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपके शेप्स पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर कलर अप्लाई हो जाएगा। कलर दोस्तों आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। हमें रेड अच्छा लगता लगता था तो इसलिए मैंने रेड को यूज़ किया है। आपको जो भी कलर पसंद आता है उसका आप यूज़ कीजिएगा। उसके बाद मैं दोबारा से इंसर्ट टैब पर क्लिक करता हूँ, शेप्स पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखिएगा इन शेप्स के अंदर कुछ इस प्रकार से आपको एक शेप्स मिलेगा, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कुछ इस तरीका से मिलेगा। इस शेप्स को आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसको भी अपने पेज पर एक बार कुछ इस प्रकार से ड्रॉ कीजिएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट करेंगे कुछ इस तरीका से, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। थोड़ा सा इसका साइज अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर कर देख लीजिएगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसे फॉर्मेट टैब पर जाकर इसका आउटलाइन को मैं नो कर दूँगा और इसको मैं अच्छे प्रकार से यहाँ पर मैं सेट कर लेता हूँ ताकि यह थोड़ा सा बेहतर दिखे। इतना काम करने के बाद दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फॉर्मेट टैब पर क्लिक करना है, शेप्स फिल पर जाना है और यहाँ से दोस्तों आपको कलर फिल करना है। चलिए मैं दोबारा से ग्रेडियंट फिल पर मैं क्लिक कर कर वही कलर को मैंने मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। तो इस पर मैं ग्रेडियंट फिल पर मैं क्लिक करता हूँ तो देख सकते हैं कि यहाँ पर वही कलर अप्लाई हो चुका है। इसको यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऊपर का यहाँ तो मेरा फ्रेम बनकर रेडी हो चुका है। अब चलिए यहाँ पर मैं अपना स्कूल का नाम और एड्रेस में यहाँ पर टाइप करता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं चलिए लोगो लगा लेता हूँ। तो उसके लिए इंसर्ट टैब पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आपको शेप्स का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको सर्कल वाला शेप्स को सिलेक्ट कर लेना है और शिफ्ट बटन को प्रेस करते हुए जो आपने यहाँ पर शेप्स बनाया था इसमें आपको कुछ इस प्रकार से करना है और आपको यहाँ पर शेप्स फिल पर क्लिक कर कर पिक्चर पर क्लिक करना है और जहाँ भी आपने अपने स्कूल का लोगो को सेव कर कर रखा होगा, चलिए मैं अपना लोगो को यहाँ पर मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। इंसर्ट करने के बाद दोस्तों आपको शेप्स आउटलाइन पर जाकर इसको मैं वाइट कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं तो कुछ इस टाइप से आप कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, आप चाहें तो अपने हिसाब से इसका साइज़ को थोड़ा बहुत छोटा भी कर सकते हैं कुछ इस तरीक़ा से, जैसा कि आप देख रहे हैं तो कुछ इस प्रकार से चाहें तो आप काम कर लीजिएगा। उसके बाद चलिए मैं नाम लिखना शुरू करता हूँ। तो सबसे पहले इंसर्ट टैब पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए इंसर्ट टैब के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा आपको word आर्ट का, जैसा कि आप देख सकते हैं इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें दोस्तों आपको कोई सा एक स्टाइल को सिलेक्ट कर लेना है। चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको अपना स्कूल का नाम लिखना होगा। चलिए इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ और मैं अपना यहाँ पर स्कूल का नाम यहाँ पर टाइप करता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपना स्कूल का नाम टाइप कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आप भी अपना स्कूल का नाम टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद फॉर्मेट टैब पर क्लिक कर कर आपको इफेक्ट में जाना है, टेक्स्ट इफेक्ट में, और यहाँ से दोस्तों जो भी इफेक्ट में इसमें अप्लाई होगा उसको आपको यहाँ पर नो कर देना है। नो करने के बाद दोस्तों आपको दोबारा से होम टैब पर क्लिक करना है। होम टैब में दोस्तों इसका साइज अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर कर देख लीजिएगा, आपको यहाँ पर फिट हो जाना हो जाना चाहिए। तो चलिए इसका साइज मैं यहाँ पर थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और आपको यहाँ पर जो फॉन्ट का स्टाइल मिलता है इस पर आपको क्लिक कर कर अपना जो फॉन्ट आपको पसंद आता है उसको आप यहाँ पर अप्लाई कर देना। चलिए मैं अप्लाई कर देता हूँ और थोड़ा सा साइज में और बढ़ा देता हूँ ताकि यहाँ पर यह सेटअप अच्छे प्रकार से हो जाए। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, तो कुछ इस टाइप से आपको कर लेना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने कुछ इस प्रकार से काम किया है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, नीचे में स्कूल का एड्रेस टाइप करना है। तो एड्रेस टाइप करने के लिए दोबारा से वही काम कीजिए, इसी को सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डी बटन को प्रेस कीजिए। उसके बाद चलिए यहाँ पर इसको मैं कंट्रोल ए से सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं अपना एड्रेस टाइप कर देता हूँ, तो आप भी टाइप कर दीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने अपना यहाँ पर स्कूल का एड्रेस टाइप कर दिया, तो आप यहाँ पर एड्रेस को टाइप कर लीजिएगा। उसके बाद इसको अपने हिसाब से यहाँ पर एडजस्ट कर लीजिए, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। एडजस्ट करने के बाद दोस्तों आप चाहें तो फॉर्मेट टैब पर क्लिक कर कर टेक्स्ट फील्ड पर क्लिक कर कर इसका कलर भी अपने हिसाब से चेंज कर लीजिएगा। जो भी आपको पसंद आता है उस कलर का आप यूज कर लीजिएगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऊपर का मेरा फ्रेम बनकर रेडी हो चुका है। ऊपर में मैंने स्कूल का नाम लिखने के लिए यहाँ पर बताया आपको और नीचे में आप यहाँ पर एड्रेस लिख लीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, दोबारा से इंसर्ट टैब पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको दोबारा से सर्च पर क्लिक करना है और इस बार दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से शेप्स मिलेगा। चलिए मैं जूम कर आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस प्रकार से शेप्स मिलेगा, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब चलिए इसको मैं यहाँ पर ड्रैग करता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, और इसको यहाँ पर मैं अच्छे प्रकार से सेटअप कर लेता हूँ कुछ इस तरीक़ा से, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यह जो येलो वाला पॉइंट मिल रहा है इसको पकड़ पकड़ कर कुछ इस प्रकार से आपको करना है और इसको मैं यहाँ पर एडजस्टमेंट कर रहा हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। थोड़ा सा मैं पेज को जूम कर देता हूँ ताकि आपको दिखे। और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर मैंने किया है। इसका आउटलाइन को मैं नो कर देता हूँ, शेप्स फिल पर क्लिक करता हूँ, ग्रेडियंट पर क्लिक करता हूँ, मोर ग्रेडियंट पर क्लिक करता हूँ और इसमें भी मैं वही कलर को अप्लाई कर देता हूँ। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं लिखूँगा identity card, तो इसी को मैं क्या करूँगा, कंट्रोल डी की मदद से डुप्लीकेट कर लूँगा और यहाँ पर इसमें मैं टाइप कर देता हूँ identity card, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आप भी यहाँ पर टाइप कर लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने identity card को टाइप कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, उसके बाद आपको होम टैब पर क्लिक करना है। इसका साइज़ को अपने हिसाब से थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ और कुछ इस प्रकार से यहाँ पर मैंने किया है। इतना काम करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए फॉन्ट पर क्लिक कर कर जो भी आपको फॉन्ट पसंद आता है उस फॉन्ट को यहाँ पर आप, आप अप्लाई कर दीजिएगा। चलिए मैं अपना वाला फॉन्ट जो मैं, जो हमें पसंद आता है उसको मैं अप्लाई कर देता हूँ। और इसका कलर दोस्तों आप अपने हिसाब से होम टैब के अंदर देखिए यहाँ पर एक कलर का ऑप्शन मिलेगा, इसमें मैं वाइट कर देता हूँ और थोड़ा सा साइज़ इसका मैं और बढ़ा लेता हूँ ताकि यह शेप्स के अंदर पूरा फिट हो जाए, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों अब देखिए इतना तो आपका काम हो चुका है। अब चलिए यहाँ पर मैं स्टूडेंट का मैं फ़ोटो लगाऊंगा, तो उसके लिए आपको इंसर्ट टैब पर क्लिक करना है, शेप्स पर क्लिक करना है और देखिए दोबारा से आपको रेक्टेंगल शेप्स को सिलेक्ट कर लेना है और कुछ इस प्रकार से इसको ड्रॉ करना है, जैसा कि आप देख देख सकते हैं। और इसका आउटलाइन को मैं ब्लैक करता हूँ और शेप्स आउटलाइन में जाकर इसका जो मोटाई है उसको यहाँ से मैं कम कर लेता हूँ। शेप्स फिल पर आपको क्लिक करना है, पिक्चर पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों मैं अपना स्टूडेंट का यहाँ पर मैं इमेज को इंसर्ट कर देता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से आप काम कर लीजिएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। चलिए यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से अपने हिसाब से सेटअप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अब चलिए यहाँ पर मैं अपना स्टूडेंट का जो भी डिटेल, जैसे कि नाम हो गया, father's name, class, roll number, address, contact number, जो भी स्टूडेंट का डिटेल ID card में लिखाता है, अब चलिए मैं लिख लेता हूँ। तो उसे लिखने के लिए आपको इंसर्ट टैब पर ही क्लिक करना है। इसमें देखिए इंसर्ट टैब के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा आपको टेक्स्ट बॉक्स का, इस, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ये जो पहला वाला ऑप्शन मिल रहा है इस पर आप, इस पर आपको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से बॉक्स आ जाएगा। इसी बॉक्स के अंदर आपको डिटेल को फिल कर देना है। तो चलिए मैं फिल करता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं नेम टाइप करता हूँ। तो सबसे पहले कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पर नेम टाइप करना है। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड में टैब बटन का ऑप्शन मिलता है, उसको दोस्तों आपको कुछ इस टाइप से दो बार प्रेस करना है। उसके बाद आपको सिंबल देना है और जो भी आपका स्टूडेंट का नाम रहेगा, चलिए चलिए यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं।
उसके बाद इंटर आपको प्रेस करना है। उसके बाद फादर्स नेम, क्लास जो भी आप देना चाहते हैं स्टूडेंट का डिटेल वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा। चलिए मैं टाइप कर लेता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने अपने अनुसार से यहाँ पर स्टूडेंट का डिटेल को मैंने लिख लिख लिया है, तो आप भी लिख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको होम टैब पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पैराग्राफ का। पैराग्राफ के अंदर दोस्तों कुछ इस टाइप से पैराग्राफ कम करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आपको क्लिक कर कर इसमें आपको रिमूव वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। दोबारा से क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको ऊपर वाला जो ऑप्शन मिल रहा है वन पॉइंट जीरो, इस पर आपको क्लिक कर कर सिलेक्ट कर लेना है और फॉर्मेट टैब पर क्लिक कर कर इसका जो आउटलाइन रहेगा इसको आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको सेस फिल पर क्लिक कर कर इसमें भी आपको नो कर देना है। नो करने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप से यहाँ यहाँ पर देखिए आपका डिटेल आ जाएगा और इसको दोस्तों आपको होम टैब पर क्लिक कर कर अपने अपने हिसाब से जो फॉन्ट आपको पसंद आता है वो आप यहाँ पर अप्लाई कर दीजिएगा। चलिए जो हमें पसंद आता है उसको यहाँ पर मैं मैंने अप्लाई कर दिया है। बोल्ड कर सकते हैं तो आप बोल्ड भी कर दीजिएगा और कुछ इस टाइप से यहाँ पर मैं इसको सेटअप कर देता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा इसको मैं और ले आता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से दोस्तों आप ms word के अंदर ID card को डिज़ाइन कर लीजिएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहें तो अपने हिसाब से और भी कुछ यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपने ID card बना लिया और जैसे कि मान लीजिए कुछ और आप चेंज करना चाहते हैं तो अभी भी आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। जैसे कि इसका जो फॉन्ट है काफ़ी छोटा छोटा लग रहा है तो इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और मैं बड़ा कर देता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। और कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा थोड़ा सा मैं और बड़ा कर लेता हूँ और एडजस्टमेंट मैं अपने हिसाब से यहाँ पर मैं कर लेता हूँ, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। तो ये सभी काम दोस्तों आप अपने हिसाब से कीजिएगा, जैसा आपको लगे ठीक उस हिसाब से आप चाहें तो काम कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि ms word के अंदर कुछ इस टाइप से आप ID card को डिज़ाइन कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आप आज के लिए इतना ही। अगर यह वीडियो आपको ठीक लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।